इस्रेल में इरान को लेकर अब एक नया अलर्ट आया नेतन्याहू को बाइडिन ने बताया कि जबो गाजम बंबारी कर रहे थे तब इरान ने एक ऐसा हत्यार तयार कर लिया जो एक वार में पूरे इस्राइल को मिटा सकता है इरान को लेकर इस रिपोर्ट में ऐसे खत्रे के बारे में बदा चला जिसके बारे में रूस को भी मालूम नहीं देखाए इरान का बंप भटेगा तो इस्रेल ऐसे काउंटर करेगा इसरेल को यकीन हो गया है कि इरान ने एटम बंप बना लिया है अब उसके पास खुद को बचाने के लिए यही मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये है इस्रेल का एरो मिसाइल डिफेंस सिस्टम ये हमेशा तभी एक्टिव होता है जब इस्रेल पर लॉंग रेंज मिसाइल से हमला होता है एरो सिस्टम ने इस्रेल को यमन से फायर की गई बैलेस्टिक मिसाइल से बचाया लेकिन क्या ये सिस्टम अब इरान के अचम भम से बचा पाएगा? क्योंकि इरान को लेकर खबर बहुत खतरनाक है और इसका सबसे बड़ा खत्रा इसरेल को सता रहा है पूरे इसरेल में परवानो भम का सायरन बचने लगा है चाहे वो राजधानी तेल अवीग हो या फिर हाइपा या फिर कोई और इसरेली शहर इस वक्त हमास के रॉकेट से जादा खौफ इरान की मिसाईल का है क्योंकि अब उसमें परवानो भम भी फिट हो सकता है अमेरिका दावा कर रहा है कि इरान के पास अब इसरेल तक पहुचने वाली मिसाईल भी है और उसमें लगाने के लिए एटम भम भी इरान के परवानो ठेकाने को लेकर IAEA यानि अंतराश्य परवानो उर्जा एजनसी की एक बहुत ही सीक्रेट रिपोर्ट ने इसरेल और अमेरिका को बहुत ज्यादा डरा दिया है आए ये कि सीक्रेट रिपोर्ट में दावा किया क्या है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धित जूरेनियम एकठा कर लिया है अब कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इरान इससे तीन एटम बम बना सकता है इरान का इरानियम का स्टॉक 6 किलो 700 ग्राम से बढ़कर 128 किलो तक महुच गया है एक परवानो बम बनाने के लिए इरानियम का 90 प्रतिशत तक समवर्धित करना जरूरी है और दावा किया जा रहा है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धन कर लिया है हलाकि 90 पॉसंट तक समवर्धन करने और बम बनाने में उसे कई महीने लग सकते हैं यानि इरान अब परवानो बम बनाने के बहुत करीब है ऐसे दावे इसरेल और अमेरिकाल लगातार करते रहे हैं इसरेल ने हमेशा कहा है कि वो इरान को परमाडो बम नहीं बनाने देगा अमेरिका भी इरान के परमाडो कारिक्रम को लेकर इसरेल की हां में हां मिलाता आया है इस वक्त पूरा पश्यमेशिया बहुत बड़े युद्ध के बीच सो लग रहा है इरांग से लेकर इज्रैल और तुर्की से लेकर सौधी अरब घाज़ा पट्टी में हो रही बंबारी ने पूरे अरब वर्ल को बारूद के धेर पर बैठा दिया है अब पर्माणू बं को लेकर इरांग वाले खत्रे ने इज्रैल और अमेरिका का डर्व वाला मीटर रेड लेबल पर ले आया है इस कांटे पर इतना प्रेशर है कि ये कभी भी वर्ल्ड वार बन कर तूट सकता है क्योंकि इरां कह चुका है कि उसके पास ऐसी मिसाइल है जो लॉंच होने के 400 सेकंड के अंदर इज्रैल पर जाकर तबाही मचा सकती है इरां अब हाइपरसोनिक मिसाइल तयार कर चुका है उसकी बलेस्टिक मिसाइल को इज्रैल आरन डूम से नहीं गिरा सकता और इरां का दावा है कि इज्रैल हो या फिर अमेरिका का मिसाइल डिफेंस सिस्टम उसकी मिसाइल के खिलाफ कोई दीवार काम नहीं करेगी इस स्वक्त इरां के परमाणू कारेक्टरम को लेकर जो खबरे हैं उसे लेकर सबसे सीक्रेट परमाणू वड़े पर सब की नजरे हैं। अभी इरान ने छे स्पॉट पर नियोकलियर रियक्टर लगाये हुए हैं। लेकिन इन में से दो एहम साइट है। पहली जगह है नतांस और दूसरी जगह है फोडो। यहां है अंडरग्राउन नियोकलियर साइट जहां इरान सबसे ज्यादा गुडवत्ता के यूरेनियम सम्मर्धन करता है। ज्यादा बैतर क्वालिटी यानि बंब बनाने के लिए बैतर गुरेनियम इरान के परवाणू प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस रिपोर्ट के तौर पर सैटलाइट तजवीरें भी जारी हो चुकी है। यह नतांस नियोकलियर साइट की 2002 की तजवीर है। 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है। वहीं फोडो वाले नियोकेर साइट की पहली सैटलाइट तसवीर 2009 में सामने आई थे। यहां भी 2002 से 2020 तक इरान ने काफी काम आगे बढ़ाया है। दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं यूरेनियम संवर्तित कर रहा है। इरान के पास अभी एटम बम नहीं है। यह बाग तो पुखता तौर पर अमेरिका भी मानता है। लेकिन इसरेल के पास एटम बम है। इससे कोई इनकार नहीं करता। दावे के मुताबिक आज की तारीक में इस्रेयल के शान्त रेकिस्तान में नेगेव परमाणू रिसर्च सेंटर है जहां ताकत पर हथियार बनाने का काम किया जाता है। स्टाक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्ट इंस्ट्यूट के मुताबिक इस्रैल के पास करीब 90 पर्माणू बम है जो पूरे पश्यम एशिया को बिगले हूँ बेद में तब्दील कर सकते हैं गाजा में बंबारी के दोरा इस्रैल के मंक्री पर्माणू बम इस्तिमाल करने की भी सला थी जिसे बाद में नेतन्याहो ने खारिश कर दिया लेकिन इसी बयान से साफ हो जाता है कि इस्राइल जिस बम को छुपाने की कुशिश कर रहा है वो भी दुनिया के लिए बड़ी तबाही की बज़ा बन सकता है और अबीरान के पर्माणु का रिकम को लेकर ये दुश्मनी और हतरना को जाती है ऴिसे को एक मिपदेशसे से से सुब्साइर ले एक रूत outreach ऑren का इल मिन कुछ पर्मिय़ एुरम है एक दूसरे के सबसे बड़ा लुषन है दोनों एक दूसरे को मिचाने की धंकिया देते हैं.